Hello guys, this is Devendra Kothari. कैसे आप सब लोग, welcome back to your YouTube channel. कल सैटरडे को दो मैचेस हैं। मेरी हेल्थ थोड़ी सी ठीक नहीं थी, बट चूँकि आप लोगों से प्रॉमिस किया है, खुद से प्रॉमिस किया है कि इस बार जितनी ज़्यादा मैच बाय मैच एनालिसिस हो पाएंगे आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। जो भी नॉलेज मेरे पास है, जो भी मैं चीज़ें आपको ऐड ऑन कर सकता हूँ वो करने की ट्राई करेंगे। तो वॉइस थोड़ी सी लो हो सकती है, ठीक है, बट जो भी चीज़ मैं करूँगा या मैं बताऊँगा वो आपको डेफिनेटली उस चीज़ की हेल्प मिलेगी। ipl का पहला मैच ख़त्म हो चुका है सीएसके वर्सेस गुजरात का, और उसका वीडियो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं और फिर आपको अंदाज़ा लगेगा कि क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है एक मैच को प्रेडिक्ट करने में, किस तरह से एक स्क्रिप्टेड मैच बन सकता है, राइट। अभी हम बात करने वाले हैं पंजाब और कोलकाता के मैच की। तो जितने भी नए व्यूअर्स हैं उन सबको पहले मैं बता दूं कि मैं रॉ और ऑथेंटिक वीडियोस बनाता हूं कॉपी पेन पे ही, और मुझे ऐसे समझाने में ज़्यादा मज़ा आता है और आपको समझने में भी आएगा। और जितने भी कंटेंट आपको यूट्यूब पे मिलता है, स्पेशली फैंटेसी का इतना बड़ा इस टाइम गेम चल रहा है, यूज़र बेस है, तो स्टैट्स हो गया या प्रीवियस मैच के जो भी आप रिकॉर्ड्स निकालते हो उसके हिसाब से जो आप टीम बनाते हो उतना आपके लिए काफ़ी नहीं है जब अपना रियल टाइम पैसा आप इन्वेस्ट करते हो। तो, तो जितनी ज़्यादा नॉलेज मैं दे सकूँगा आपको, ठीक है, जितना आप समझ पाएँ, कुछ ना कुछ आपकी एक तरह से लाइब्रेरी में ऐड हो चीज़ें, राइट। तो शुरू करते हैं पंजाब वर्सेस कोलकाता का। वॉइस थोड़ी सी लो रहेगी बट पूरा ट्राई करूँगा जितना आप लोगों को समझा पाऊँ, राइट। पंजाब और कोलकाता के मैच की बात करते हैं तो जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि मेरे जितने भी वीडियोस मैं पोस्ट कर रहा हूँ ipl के, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि उसको एज ए सीरीज़ देखें ताकि मुझे बार-बार चीज़ें रिपीट ना करनी पड़े और मुद्दे की बात पर बात करें। तो कोई भी मैच का एनालिसिस जब अपन करते हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट चार पैरामीटर्स होते हैं, जैसे आप सब लोगों को मैंने बताया था। सबसे इम्पोर्टेंट होता है टीम कॉम्बिनेशन, उसके अलावा ग्राउंड्स, उसके स्टैट्स, फिर सेकेंडरी थर्ड नंबर पे आते हैं। तो टीम कॉम्बिनेशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्या प्लेइंग इलेवन खेलने वाली है, ठीक है, और किस तरह से किस टीम के क्या वीक पॉइंट है और क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, ठीक। तो बात करेंगे पंजाब वर्सेस कोलकाता के मैच की। तो पहले पंजाब की इसको ले लेते हैं। अभी जो स्क्वाड क्रिकबज पे है कल के मैच की, मैंने उस हिसाब से प्लेइंग इलेवन बनाई है। टॉप ऑर्डर में शिखर धवन है, राइट, जो कैप्टन है। प्रभसिमरन सिंह को मैंने रखा है टॉप ऑर्डर में। सैयद मुश्ताक अली और रणजी ट्रॉफी में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था। ये मैंने आपको जब सीएसके का मैं रिव्यू कर रहा था उसमें मैंने बोला था कि गायकवाड़ ने सैयद मुश्ताक अली में, रणजी ट्रॉफी में काफ़ी अच्छे स्कोर किए, ठीक है। तो उसकी एक फॉर्म जो फैक्टर जिसको अपन बोलते हैं, वो जब कोई प्लेयर ipl में लेकर के आता है तो वो आपको दिखा, राइट, पहले मैच में ही दिखा कि किस तरह से उन्होंने अपनी इनिंग बिल्ड की है, खेली। तो वो एक कॉन्फिडेंस होता है, एक फॉर्म होती है जो एक प्लेयर का रहता है, और समय भी रहता है, राइट। तो प्रभ सिम, सिमरन सिंह भी वन ऑफ द हाईएस्ट रन गेटर पंजाब की साइड से भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया सैयद मुश्ताक अली में, तो इसलिए मैंने उनको टॉप ऑर्डर में यहाँ पर रखा है क्योंकि बेयरस्टो इंजर्ड हैं और वो ipl से रूल्ड आउट हो चुके हैं। तीस नंबर पे, तीसरे नंबर पे भानु राजपक्षे लास्ट ईयर भी खेल रहे थे, राइट। और लियम लिविंगस्टन का कल के मैच में नाम नहीं है, इसलिए मैंने सिकंदर रजा को रखा है। यहाँ पर शाहरुख खान, जितेश शर्मा, ऑलराउंडर सेक्शन में मैंने सैम कुरान, हरप्रीत बरार और बॉलिंग में राहुल चार, नाथन एलिस और अर्शदीप सिंह को रखा है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू क्रिकबज जो कल की जो टीम की लिस्ट है उस हिसाब से मैंने प्लेइंग इलेवन तैयार की है। अगर हम बात करें टॉप ऑर्डर की तो धवन रिसेंट में काफ़ी अच्छे फॉर्म में नहीं है, ठीक है। सैयद मुश्ताक अली में भी या रणजी ट्रॉफी में भी वो खेल रहे थे तो इतना अच्छा कोई परफॉर्मेंस नहीं है और इंटरनेशनल सर्किट से ऑलरेडी आउट है बैड परफॉर्मेंस की वजह से। तो ओपनिंग में अगर हम देखें प्रभसिमरन सिंह है या शिखर धवन है, प्रभसिमरन सिंह को अपन बोल सकते हैं कि वो डोमेस्टिक में रन कर रहे हैं, बट एक ipl में जब इंटरनेशनल बॉलर्स के अगेंस्ट आप खेलते हैं, न्यूली प्लेयर हैं, तो वो एक्सपीरियंस भी साथ में नहीं है, तो टॉप ऑर्डर थोड़ा सा शेकी सा लग रहा है। साथ में भानु रक्षा पक्षे कि अगर आप recent T twenty world cup के बाद परफॉर्मेंसेस देखें या टूर्नामेंट जो जो भी उन्होंने खेले, कोई खासा अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, तो टॉप ऑर्डर थोड़ा सा इस टाइम पर थोड़ा सा शेकी लग रहा है। अगर मिडिल ऑर्डर की बात करें तो लिविंग, लियम लिविंगस्टन शायद अवेलेबल नहीं है, तो इस वजह से मैंने सिकंदर रजा को रखा है। आपको ऑफ स्पिन बॉलिंग ऑप्शन भी मिलता है। शाहरुख खान और जितेश शर्मा, तो ये थोड़ा बहुत डिसेंट है, बट इस ये भी थोड़ा सा शेकी है। शाहरुख खान भी कोई उतना अच्छा परफॉर्मेंसेस नहीं रहा है जो हाईली रेट किए जाते थे या जितने पैसे इनको ipl में बिड में मिले उतनी परफॉर्मेंसेस नहीं थी। जितेश शर्मा एक की फैक्टर, एक अच्छे विकेट कीपर बैट्समैन थे। लास्ट ईयर ipl में, दोनों ipl में अच्छा परफॉर्म किया पंजाब की वजह से, इसलिए इंडियन टीम में भी सेलेक्ट हुए थे। तो ये अच्छे प्लेयर हैं, बट फिर भी मिडिल ऑर्डर थोड़ा सा शेकी लग रहा है। अगर हम ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो सैम करन इस साल के सबसे हैवी पेड प्लेयर ipl के, बट सैम करन जब बिड हुई थी उस समय, जब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप चल रहा था ऑस्ट्रेलिया में, तो कई ऐसे प्लेयर्स होते हैं जिनकी बॉलिंग उस तरह के ग्राउंड्स को या उस तरह के विकेट्स को सूट करती है। तो सैम करन वहाँ पर मैन ऑफ द टूर्नामेंट थे, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के ग्राउंड काफ़ी बड़े होते हैं, लंबे होते हैं, राइट। यही परफॉर्मेंसेस अगर आप सैम करन की अभी जो ऐसे टी ट्वेंटी लीग हुई थी उसके अंदर बिल्कुल नील थी, और इंडिया के जैसे कंट्री में जहाँ पर ग्राउंड्स पेस बॉलर्स को उतना सपोर्ट नहीं मिलता, ग्राउंड छोटे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि सैम करन उतनी अच्छी डेथ बॉलिंग ऑप्शन पंजाब के लिए हो सकते हैं जो उन्होंने इंग्लैंड के लिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में किया। उसी को देखते हुए, मद्देनज़र देखते हुए ही इनको इतना हाईली रेट किया गया था ipl ऑक्शन में और इतने पैसे मिले थे।
साथ में Harpreet Brar left arm option है, बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं। और बॉलिंग अगर ऑप्शन में जाएँ तो राहुल चाहर, नाथन एलिस और अर्शदीप सिंह को मैंने रखा है। तो बॉलिंग तो डिसेंट है, बॉलिंग में ऐसा कोई वीक पार्ट नहीं है, राइट। और आपके पास प्रॉपर पांच बॉलर ऑप्शन है और सिकंदर रजा छठा बॉलिंग ऑप्शन है। बट बैटिंग थोड़ी सी शेकी लग रही है जब तक कि इंटरनेशनल प्लेयर्स नहीं आ जाते हैं या प्रॉपर प्लेयर जो भी हैं इनके अच्छे वो अवेलेबल नहीं हो जाते हैं, तब तक तो बैटिंग थोड़ी सी शेकी लग रही है और bowling little bit on okay side है। अब हम बात करें, ये तो हमने इनके पॉजिटिव टीम कॉम्बिनेशन और पॉजिटिव पॉइंट्स की और नेगेटिव पॉइंट्स की बात कर ली। अब हम बात करते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स की। कोलकाता नाइट राइडर्स की अगर हम टीम कॉम्बिनेशंस की बात करें तो जैसे कि आप सब लोगों को मैंने पहले भी बताया था कि एक प्लेयर होता है, की प्लेयर होता है जिसके आसपास टीम बिल्ड की जाती है, और कैप्टन अगर आप मिस करते हैं तो वो सबसे बड़ा एक होल होता है जिसको आपको फिल करना है, राइट। तो श्रेयस अय्यर की जो इंजरी है वो उसकी वजह से कोलकाता नाइट राइडर्स को तो काफ़ी नुकसान हुआ है, नीतीश राणा को कैप्टन बनाया है। तो मैंने जो टीम कॉम्बिनेशन जो कल टीम्स के जो प्लेयर्स के नाम आने उस हिसाब से मैंने बनाई है, उसमें टॉप ऑर्डर में मैंने वेंकटेश अय्यर को रखा है, गुरबाज और नीतीश राणा, ठीक है। नीतीश राणा ओपन भी कर सकते हैं और वेंकटेश अय्यर तीन या चार नंबर पे भी खेल सकते हैं, क्योंकि सैयद मुश्ताक में वो तीन या चार नंबर खेल रहे थे अपनी स्टेट की टीम से, और नीतीश राणा ओपनिंग करते हैं, तो ये ऊपर नीचे थोड़ा सा हो सकता है। और मिडिल ऑर्डर में जैसा कि मैंने आपको बताया कि श्रेयस अय्यर एक बहुत बड़ा नाम है, ठीक है, फ्रेंचाइज क्रिकेट में भी, इंटरनेशनल क्रिकेट, तो उस हॉल को फिल करना बहुत ज़्यादा नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। और अभी जो प्लेयर्स डोमेस्टिक में अवेलेबल हैं, के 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 आर के पास अवेलेबल हैं, तो उसमें मनदीप सिंह और एन जगदीशन का नाम आता है, तो मैंने उनका लिखा है। कॉम्बिनेशन वो तो टॉस के बाद अपने को पता लगेगा। मोस्ट प्रॉब्ली जो मैं टीम बना रहा हूँ शायद यही कल खेले, ठीक है। मिडिल ऑर्डर में रिंकू सिंह है, ये लास्ट ईयर इन्होंने इनका नाम चमका था और इन्होंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है अपने डोमेस्टिक सर्किट के मैचेस में भी और अपने थ्रू आउट द कैरियर जो उनका कैरियर था डाउनफॉल की तरफ था, बट जो लास्ट ईयर उन्होंने कम किया है और अच्छी इनिंग खेली, मैच निकाला निकाल दिया था, ऑलमोस्ट जैकपॉट मैच बना दिया था और लास्ट ईयर काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी। तो मिडिल ऑर्डर में Rinku Singh, then Andre Russell, right. तो ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो सुनील नारायण और शार्दुल ठाकुर जो बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन है इंडिया में इस टाइम, शार्दुल ठाकुर और सुनील नारायण तो आप सब लोगों को पता है। बॉलिंग ऑप्शन की बात करें तो कैलम लॉकी फर्ग्यूसन है, ठीक है। लास्ट ईयर ये गुजरात से खेल रहे थे, इनको ट्रेड करा है इस साल के के आर ने, पहले के के आर की तरफ से ही खेलते थे। तो डेथ बॉलिंग स्ट्रॉन्ग करने के लिए फर्ग्यूसन है, वरुण चक्रवर्ती है और उमेश यादव है। अब अगर हम ओवरऑल टीम की बात करें प्रॉपर इलेवन की, तो टॉप ऑर्डर की जैसे हम बात करें तो रहमान रहमान जो गुरबाज हैं, ठीक है, प्रॉपर टी ट्वेंटी प्लेयर हैं। नीतीश राणा की फॉर्म का सैयद मुश्ताक अली में कोई परफॉर्मेंसेस नहीं थी, बट ipl में हम जज नहीं कर सकते हैं क्योंकि रिसेंट पास्ट रिकॉर्ड जो हैं वो इनके अच्छे हैं। वेंकटेश अय्यर ने भी सैयद मुश्ताक में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, रन किए हैं। तो टॉप ऑर्डर ओके ओके है, ठीक ठाक है, इतना कोई एक्सप्लोसिव चीज़ नहीं है, ठीक है। मिडिल ऑर्डर में जैसे कि आप सबको पता है कि वीकनेस है, रिंकू सिंह है, रसल है, रसल आए रसल गए, या तो मैच ख़त्म करके आएंगे या मैच अपोजिट टीम के लिए ख़त्म करके आएंगे या अपनी टीम के लिए ख़त्म करके आएंगे। तो मिडिल ऑर्डर थोड़ा सा शेकी लग रहा है एज यूजुअल। टॉप ऑर्डर भी ओके ओके है, ऑलराउंडर सेक्शन अच्छा है, सुनील नारायण, शार्दुल ठाकुर और बॉलिंग ऑप्शन भी अच्छे हैं। अभी क्या है कि जैसे कुछ इंटरनेशनल प्लेयर्स नहीं आए हैं, साउथ अफ्रीका के हो गए या कुछ इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं जो अभी अवेलेबल नहीं हैं, तो जब तक वो नहीं आते हैं तब तक प्रॉपर टीम कॉम्बिनेशन जो है वो बनाना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। अब अगर जैसे कि हमने एनालिसिस किया है तो दोनों टीम ही बराबर सी लग रही हैं, ठीक है। थोड़ा सा अपर हैंड अपन अगर देना चाहें तो कोलकाता नाइट राइडर्स को दे सकते हैं। और जब दो वीक टीम आपस में खेलती हैं तो मैच अच्छा पंटर फ्रेंडली या भाव ऊपर नीचे करने वाला होता है, और ipl के शुरू के मैचेस में ये चीज़ तो आपको देखने को मिलेगी। तो इस तरह के मैचेस में जब जैसे पंजाब किंग और कोलकाता हमने रिव्यू किया तो कोई प्रॉपर टीम निकल के नहीं आ रही है कि हाँ eighty percent, seventy percent, eighty percent Kolkata Knight Riders जीत जाएगा, पर ऑन ए पेपर हल्का फुल्का कोलकाता नाइट राइडर्स थोड़ा सा हैवी है, थोड़ा सा। और इस, इस तरह के मैचेस को मैं अवॉइड करता हूँ। आपको कई बार अगर मैं पसंद बता के देता हूँ या फिफ्टी परसेंट बता के देता हूँ, वो इस तरह के मैचेस होते हैं, राइट। कॉन्फिडेंस वाले मैच नहीं है कि हाँ हम पूरे कॉन्फिडेंस से कोलकाता नाइट राइडर्स की, तो ये इस तरह के मैच होते हैं जो सिर्फ बैठ के देखे जाते हैं। और अगर आप थोड़ा सा पसंद अगर मेरे से पूछें या जो एनालिसिस हम कर रहे हैं तो उसमें कोलकाता नाइट राइडर्स का थोड़ा सा हैवी पार्ट है, हैवी हैंड है। अगर हम ग्राउंड के स्टैट्स की बात करें तो एवरेज जो, जो इनिंग स्कोर है मोहाली के अंदर वो वन एटी थ्री है, हाईली स्कोरिंग ग्राउंड है, ठीक है। सेशन मोस्टली यस होते हैं इसके अंदर। बैटिंग सेकंड का विनिंग परसेंटेज सिक्सटी सिक्स परसेंट है, मतलब दस में से अगर दस मैच होता है तो छः मैच सेकंड बैटिंग जीतती है। और वन विनिंग टॉस की जो मतलब टॉस जीत कर जो टीम जो भी डिसीजन लेती है उसकी विनिंग परसेंट भी सिक्सटी सिक्स परसेंट है। यूजुअली क्या होता है, जैसे टॉस जीता बॉलिंग की तो सेकंड बैट की जो विनिंग परसेंटेज है वो भी सिक्सटी सिक्स परसेंट है। तो चेजिंग ग्राउंड है, चेजिंग ग्राउंड है तो टॉस जीत के जो भी टीम बॉलिंग करेगी उसको थोड़ा सा अपर हैंड रहेगा, ठीक है। बाकी मैच में हमने एनालिसिस कर लिया है, ओके हो गया है, कोई फिक्स एनालिसिस मतलब फिक्स इस तरह का कोई टीम निकल करके नहीं आ रही है, थोड़ा बहुत अपर हैंड जो कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ है। और इस तरह के मैच में यूजुअली जब मैं आपको प्रिडिक्ट करता हूँ अपने Telegram चैनल में तो हम उस चीज़ को इस तरह इस टाइप के मैचेस को अवॉइड करते हैं। या फिर कुछ ऐसा ही मैच, कुछ अच्छा जैकपॉट मैच भी ये बन सकता है, तो रनिंग मैच में कुछ होगा तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो अभी फ़िलहाल तबीयत डाउन है मेरी तो इस वजह से मैं थोड़ा सा अवॉइड कर रहा हूँ। बाकी कुछ होगा अच्छा होगा, मुझे पसंद होगा तो डेफिनेटली आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगा टेलीग्राम पे।
तीन चीज़ें आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। आपको अगर मेरा कंटेंट पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने जो भी मिल आपके दोस्त हैं इस फील्ड से रिलेटेड हैं, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, बेल आइकन दबा दीजिएगा और टेलीग्राम चैनल में ऐड हो जाइएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा लिंक को। और हाँ, फिर भी दिक्कत आ रही है क्योंकि शायद कुछ लोगों की मेरे पर मैसेजेस भी आए थे कि यूट्यूब पर जब हम क्लिक करते हैं आपके टेलीग्राम चैनल में तो कनेक्ट नहीं हो पाते हैं। तो उस चीज़ के लिए भी आप हमारे व्हाट्सअप नंबर 8233368941 पे कांटेक्ट कर सकते हैं, या उस लिंक को कॉपी करके टेलीग्राम के अंदर पेस्ट कर लेना किसी भी चैट में, और तब आप क्लिक करोगे तो सीधा आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ऐड हो जाओगे। फिर भी कोई दिक्कत होती है तो व्हाट्सअप नंबर हमारा 24 आवर है, आप वहाँ से लिंक ले सकते हैं, या किस तरह से ऐड होना है, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही वो पूछ सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।